देश वासियों पर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत का बोच कम करने के लिए केंद्र सरकार ने एक्साइज डूटी में कमी की थी केंद्र सरकार ने राज्यों से भी आगर किया था कि वो अपने यहां टैक्स कम करे और यह बेनिफिट नागरीकों को ट्रांस्पर करे इसके बाद कुछ राज्यों ने तो बारत सरकार की इस भावना के अनुरूप यहां टैक्स कम कर दिया लेकिन कुछ राज्यों द्वारा अपने राज्यों के लोगों को इसका कोई लाप नहीं दिया गया इस वज़े से पैट्रोल डीजल की कीमते इन राज्यों में अब भी दूसरों के मुकामले कहीं ज़्यादा है यह एक तरह से इन राज्यों के लोगों के साथ अन्याय तो है ही साथ ही पडोसी राज्यों को भी नुक्षान पहुचाता है स्वाबाविक है कि जो राज टैक्स में कटोती करते हैं उन्हें राज्यस्व की हानी होती है जैसे अगर करनाटका ने टैक्स में कटोती नहीं की होती तो उसे इन छे महिनों में 5,000 क्रोड रुपिय से जादा का राज्यस्व मिलता गुजरात ने भी टैक्स कम नहीं किया होता तो उसोई भी साड़े तीन चार हजार करोड रुपिय से जादा का राजय स्वे और मिलता लेकिन ऐसे कुछ राज्यों ने अपने नागरीकों की भलाई के लिए अपने नागरीकों को तक्लिव नहीं इसलिए अपने वेट में टैक्स में कमी की पॉजिटिव कदम उठाए वही गुजरात और करणाटा के पडोसी राज्यों ने टैक्स में कमी न करके इन शे महिनों में साड़े तीन हजार करोड रुपिय से लेकर के पांच साड़े पांच हजार करोड रुपिय तक अतिरिक्त राज्यस्व कमा लिया जैसा हम जानते हैं कि पिछले साल नवंबर मेहने में वैट कम करने की बात की थी सबको मैंने प्रार्थना की थी लेकिन कई राज्यों मैं यहां किसी के आलोचना नहीं कर रहा हूं मैं सिर्फ आपसे प्रार्थना कर रहा हूं आपके राज्य के नागरिकों की बलाई के लि अब कई राज्य जैसे माहराष्ट्र, पस्चिम मंगाल, तेलंगना, आंधर पदेश, तमिलनाडू, केरला, जार्खन, किसे ने किसी कारण से उन्होंने इस बात को नहीं माना और उनके राज्य को नागरीकों को बोच कंटीरू रहा। मैं इस बात में नहीं जाऊंगा कि इस दोरान इन राज्यों ने कितना रेवन्यू कमाया। लेकिन अब आप से मेरी प्राथना है कि देश हित में आप पिछले नमंबर में जो करना था, छे महने डीले हो चुका है, अब भी आप अपने राज्य के नागरीकों को बेट कम करके इसका benefit पहुँचाईए। आप सब जानते हैं कि बारत सरकार के पास जो रेवन्यू आता है, उसका 42% तो राज्यों के ही पास चला जाता है, मेरा सभी राज्यों से आग रहे हैं कि वैस्वीक संकट के इस समय में कोपरेटिव फेडरलिजम की भावना पर चलते हुए एक टीम के रुक में हम सब मिलके काम करें, अब मैं कई विशे हैं बारी की मैं नहीं जा रहा हूँ, जैसे फर्टिलाइजर, आज हम तो फर्टिलाइजर दुनिया की देशों पर डिपर्नेंट है, कितना बड़ा संकट आया है, लगातार अनेक गुना सबसीड़ी पड़ रही है, हम किसानों पर बहुत ट्र राज्य, अपने पड़ोसी राज्य, सभी देश वाच्यों के हित्में उसकी सर्वच्च प्राफिक दे